दोस्तों कुछ सिनों पहले मैंने यहां पर ICICI bank में एक instant account open करने के लिए वीडियो बनाया था उसमें मैंने बताया था कि आप लोग कैसे ICICI bank में एक instant account open कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ अपने आधार card, pen card और अपने mobile number को use करके दोस्तों इस वीडियो में अने यह बताया थे कि आप लोग कैसे account को create कर सकते हो और दोस्तों इसको इसको सिर्फ कर लेंगे या पर दोस्तों आप लोग कुछ चोडा होटी चीज़ी अगर याद में रखते ह realistic तो आपको इस account को create करने में जो create करने का जो process है वो और भी जादा अच्छा हो जाएगा आपका experience जो और भी जादा अच्छा हो जाएगा जो minimum balance उसको maintain करके चलना पड़ता है चाहिए वो दोस्तों आपको 10,000 रुपए के FD करवाने होती है और जो normal इसमें आपको जो 10,000 रुपए का जो balance उसको maintain करके चलना पड़ता है इसके बाद दोस्तों अगर आप आप लोग यह वाला जो account इसको create करने जा रहे हो तो आप लोग यह धियान रखे कि आपका जो intent connection है वो एकड़म ठीक टाक हो और दोस्तों आपको वहां पे कोई इंटरेप्शन नहीं चाहिए अगर दोस्तों आप लोग अपना जो इंटरेशन है उसको करते करते अगर आपका इंटरेंट चला गया या कोई पेमेंट कर रहे हो तो तब आपका अगर इंटरेंट चला जाए तो उस वक्त आपको बहुत चाहिए परेशन ही हो शकते हैं आपका पेमेंट फील हो जाए आपका अपका अपका अंबर तीक तेरी किसे ना मिले यह सारी चीज़े हो सकते है तो मेंशा इंटरेंट चरुप अच्छा हो तब ही आप लोग यह वारा एकांट क्रेट कीजिएगा इसके बाद दोस्तों एक बहुत इंपोर्टेंट चीज़ है वह आपको मैं बता देता हूं कि अगर आगर आप लोग जो एवडी अकाउंट है उसको क्रिएट कर रहे हो क्योंकि दोस्तों आपको हो शकता है कि वहां पे जो क्रेड़ काड़ हो चाहिए होगा तो तब आपको क्या करना है कि आपको जो का अकाउंट नमर सब कुछ जब ठीक होगा तब आप लोग उसका पेमिंट वहां पे कर सकते हो तो ऐसा बहुत सा लोगों के साथ हुआ है कर मेरे साथ तो ऐसा कोई हुआ नहीं है पर दोस्तों मैंने ऐसे बहुत सा लोगों की प्रॉब्लिम देखिए कि वो लोग अपना अ और दोस्तों अगर आप लोग किसी भी ब्रैंच में जाती हो तो वहां पर आप सामना करना पड़ सकता है तो इसलिए आप लोग पहले इसको पेमिंट मत की जिए आप लोग इसको बात में आराम से पेमिंट कर दीजेए और दोस्तो अगर आप लोग यहां पर जो एवडे अकाउंट इसको क्रिएट कर रहे हो तो आपको यहां पर जो 10,000 रुपए का जीरो बैलनस अकाउंट हो जाएगा आपको कोई एवडे करनी नहीं है तो ऐसा बिलकुल नहीं है आपका जब एक एवडे मैचूर हो जाएगा उसके बाद आपको दो मैने के यह पर टाइम जया जाता है उसके अंदर अंदर आपको दूसरा जो एवडे हैं 10,000 रुपए का य ऐसा साफ साफ उनके वेबसाइट पर लिखा हुआ है तो इसलिए मैं आपको पहले बोर्ड रहता है कि एक जीरो बैलनस अकाउंट नहीं है और दोस्तों इसके बाद आपका जो क्रेट काड़ है वो आपको यहां पर हो सकता है कि मिलने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाए क्यो तो आपको यहां पर wait करना है आप लोगं यहां पर customer के इसे बात कर सकते हो पर दोस्तों वो भी आप लोगों थोड़ी दिनों तक wait करने के लिए कहेंगे उसके बाद अगर आपको कोई result नहीं मिलता है तब आप आप वहां पर complain कर सकते हो और एक बात दोस्तों किया आपका जो क्रेट कार्ड है आपको वहां पे जो क्रेट कार्ड के डीटिल्स है मदब कि आपको जो क्रेट कार्ड मिल ले वाला है उसके डीटिल्स आपको पहले ही शो हो जाएंगे आपके नेट बैंकिंग अकाउंट पर दोस्तों उसके लिए भी आपको यहां पर आपके बैंक को च ले तो उसके बाद दोस्तों आपको तुरंत ही आपको जो क्रेट कार्ड ये आपका जो 2 होता है वह आपके अकॉंट पर रिफलेक्ट नहीं होता है आपका जो एबडी के डीज़ से अपका जो क्रेट काड का डीज़ से उसको होने में थुरब से वक्त लगता यह अगर आपको आपको आपका एकाँट में नहीं दिख रहा है तो सब्सक्राइब एक वरकिंग डे का वेट करना है या मैं तो समझें कि यह पर सैटर्यू को अप Youtube नहीं कर सकते हैं तो आपका मड़ होता है मदे के बाद ही आपका जो FDA होते हैं वह आपके account में शो करेगा और एक बात दोस्तों यहां पे जब आपलों यहां पे account को create कर ले तो अपना जो netbank की उसको कर लेड़ तो जब जिस दिन आप नहीं यहां पर account को क्रियेट किया है उस दिन दोस्तों अगर आप लोग यहां पर ज्यादा पैसे टांशाओ करना चाहते हो तो वह आप लोग नहीं कर सकते क्योंकि दोस्तों उस दिन के लिए आपको यहां पर डश़जा़ यॉपए limit दे दे रहता है और दोस्तों उस 10,000 रुपए से जादा का कोई भी amount आप लोग अपने account से transfer नहीं कर सकते और दोस्तों यहां पर एक और बात बहुत important है अगर दोस्तों आप लोग FD account create करें हो तो एक बात का आप यहां पर बहुत ज़्यानक है कि दोस्तों आपका जो credit card का जो limit होता है वो आपके FD को पर depend करता है अगर दोस्तों आप लोग ज़्यादा का FD करते हो तो आपका credit card का limit भी ज्यादा होता है यहां पर समझें कि आपने यहां पे बनाना होगा. तो उस हिसाब से अपको जो fd का है उसको सिलेख करना होगा. दोस्तो आज के लिए बRight अगर दोस्तो आपको इस एकाउट के बारे में और पोई क्वेश्चिन करना हो, आपको कोई डा वो तो आप लोग कर दीजे शेयर कर दीजे अपने दोस्तों के साथ और इस सेंग को सब्सक्राइब करना मत बुलिए पास बीजे बेल आइकनों इसको भी दबा दीजेगा